हे टेकीज, वेलकम टो आर चैनल टेक वोटेट आज के इस वीडियो में हम बात करने वाल है मी लेवन अल्टरा के इंडियन लॉंच के बारे में कल शाओमी का एक मेगा लॉंच इविन था ग्लोबली जहाँ पे शाओमी ने अपने इस मी लेवन सीरीज को एकस्पांड किया है अपने पाच ने डिवाइस इसके साथ नेमली मी लेवन आई, मी लेवन लाइट 4G, लाइट 5G, मी लेवन प्रो और टॉप नॉच मी लेवन अल्टरा मी लेवन अल्टरा बिलकुल हाइएंड फ्लैक्शिप फोन है अब इसके इंडन लाउंच के बारे में भी न्यूज आ रही है जो कि आज के इस फीडियो में मैं डीटेल में कवर करूँगा इंक्लूडिंग स्पेसिफिकेशन और एकस्पेक्टेट प्राइजिंग बट बिफोर दाट अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब करो फॉर सम अमेजिंग टेक कॉंटेंट कल जैसे ही इसका ग्लोबल लाउंच इवेंट कम्प्लीट हुआ उसके बाद शाओमी इंडिया के हेड मनुकुमार जैन ने ट्विटर पे लोगों से ट्वीट करके पूछा कि क्या वो मी लेवन अल्ट्रा को इंडिया में देखना चाहेंगे या नहीं मुस्टली ब्रैंड असर तभी करते है जब उनका पहले से ही लाउंच करने का प्लान होता है सो अब हम एक्सपेक्ट कर सकते है कि शाओमी अपने इस मी लेवन अल्ट्रा को जल्दी इंडिया में लाउंच करेगा बाकी के फोन्स भी साथी में लाउंच हो भी सकते हैं बट उनके बारे में इसी कोई भी ऑथेंटिक इंफर्मिशन नहीं है स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस फोन में एक 6.8 इंच का 4-sided curved 2 के AMOLED डिस्प्ले मिलता है विद QHD plus resolution 120Hz का adaptive fast refresh rate भी मिलता है with 480Hz touch sampling rate 1700 nits की brightness मिल जाती है with MEMC technology और HDR10 plus support भी देखने को मिलता है Build quality और design की बात करें तो of course हम यहाँ एक premium flagship smartphone की बात करें है तो इसलिए इसमें दोनों sites पर Corning Gorilla Glass Victus का protection मिलता है with IP68 rating जो की इस phone को waterproof बनाती है design की बात करें तो बहुत ही wide camera layout है but definitely can't deny की design काफी अच्छा और unique लगता है overall display और form factor बिल्कुल top of the line है chipset की बात करें तो इसमें Qualcomm Snapdragon 888 chipset मिलता है जो की अभी तक का most powerful flagship processor है 5NM पर based 5G processor है और इसका अंदूरू score 7 lakh को भी exceed करता है heavy gaming और multitasking और बहुत easily कर सकते हो कोई भी issues नहीं आने वाले है performance और better बनाने के लिए मिलती है LPDDR5 RAM और UFS 3.1 Storage बैटरी की बात करें तो एक 5000 mAh की बैटरी मिलती है with 67W wired and wireless fast charging along with USB Type-C port just like Mi 11 you get an option whether आपको fast charger box में चाहिए या नहीं ये एक बहुत ही अच्छा initiative है camera department की बात करें तो rare side पर एक triple camera setup मिलता है which packs a 50MP Samsung GN2 primary sensor, 48MP Sony IMX586 ultra wide lens and a 48MP IMX586 telephoto lens with 5x optical zoom and 120x digital zoom front side पर एक 20MP का selfie camera मिलता है rare side से आप 8K तक video recording कर सकते हो camera में सारे features भी मिल जाते है and DxO Mark ने इस phone के camera को number one ranking दी है camera भी बिल्कुल top notch है and मैं personally बहुत ही जादा surprised हूँ इस phone के camera से बाकी features की बात करें तो dual 4G, volte, dual 5G standby, wifi calling और camera to API का support मिलता है and उसके अलावा सारे sensors भी मिल जाते है including an in-display fingerprint scanner OS की बात करें तो इसमें MIUI 12.5 मिलता है based on Android 11 out of the box pricing की बात करें तो globally इसके 8GB, 256GB variant की price है 1200 euros which is approximately 1 lakh rupees I know काफी लोग शौक होंगे इसकी pricing से बट अगर इसकी Chinese pricing की बात करें तो हो है कुछ 5,600 RMB which is nearly 62,000 rupees and हमेश यह Indian pricing चाइना की pricing से similar होती है and अकसर ही global pricing बहुत जादा high होती है मतलब इंडिया में ये phone 65 to 70,000 तक आ सकता है I guess April में ये Mi 11 सीरीज के बाकी phones के साथ ही इंडिया में launch हो जाएगा मुझे अभी भी काफी confusion है क्या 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 कोई भी इंडिया में 65,000 एक Xiaomi phone पर spend करेगा I think उतना response इसे इंडिया में नहीं मिल पाएगा but still इस phone की hype तो बहुत है well आपको क्या लगत है कि क्या Xiaomi के इस Mi 11 Ultra को और इंडिया में उतना response मिल पाएगा या नहीं comment section में ज़रूर बताना that's it for this video अगर आपको विडियो पसंद आया then hit the like button and subscribe our channel for some amazing tech content keep showing love and stay devoted to tech just like we do आपको बाएगा